अपने बाल तो ठीक कर लो, बर्तनों को ढंग से रगड़ो, नाक सिकोड़ना बंद करो। यहाँ के लोग बहुत अंधविश्वासी हैं। hindi to English translation exercise आपकी होने वाली है, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। You will learn to say one thing in multiple ways. इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हम अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं English में। तो ये देखिए फर्स्ट सेंटेंस, अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा मत थका लेना। इसके लिए हम एक फ्रेजल वर्ब यूज़ करेंगे, don't burn yourself out. Don't burn yourself out. If you burn yourself out, it means you work so much that you're extremely tired and you're not able to do anything else. It means you have burned yourself out. So don't burn yourself out. अपने आप को बहुत ज़्यादा मत थका लेना। कुछ और तरीके देखिए इस बात को कहने के। तो बर्न वन सेल्फ आउट का मतलब आप समझ गए। इसकी जगह आप बोल सकते हैं don't strain yourself. Don't strain yourself. अपने आप को इतना स्ट्रेन मत करो। Don't wear yourself down, ये भी बोल सकते हैं। Don't wear yourself down. अपने आप को इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मत थका लेना। Don't push yourself too hard. अपने ऊपर इतना प्रेशर मत डालो, अपने आप को इतना मत थकाओ। Don't push yourself too hard. तो देखिए कितने सारे तरीके हैं एक ही तरह की बात को बोलने के। इनमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपकी खाना बनाने में मदद करूँगा, इसे English में कैसे कहेंगे? इसे कहेंगे I will help you with cooking. I will help you with cooking. याद रखना है हेल्प के साथ प्रेपोजिशन कौन सी आएगी, विद। ये मत बोलना I will help you in cooking, आप बोलो I will help you with cooking. आप ऐसे कह सकते हैं I will help you cook या I will help you to cook. I will help you with cooking. इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं I will give you a helping hand with cooking. Give someone a helping hand मतलब किसी की मदद करना। I will help you with cooking, ये आपने देखा। अपने बाल तो ठीक कर लो, किसी के बाल बिगड़े हुए हम उसको बोलते हैं बाल तो ठीक कर लो। English में कहेंगे brush up your hair, brush up your hair, या फिर सिंपली कह सकते हैं fix your hair, fix your hair. अलग अलग चीज़ें होती हैं, जैसे ब्रश अप योर हेयर, अपने बालों को सही कर लो। स्ट्रेटन आउट योर हेयर, अपने बाल सीधे तो कर लो, straighten out your hair. Curl up your hair, अपने बालों को घुंघराले बना लो, curl up your hair. Style up your hair, अपने हेयर में कुछ स्टाइल डालो। टाई बैक योर हेयर, अपने बालों को पीछे बांध लो, tie back your hair. See, इन सबको याद रखना है, सेंटेंसेस बनाने हैं ताकि आपको याद रहे। तुम मुझ पे शक कैसे कर सकते हो, English में आप इसे कैसे कहेंगे?
How can you doubt me? जी हाँ फ्रेंड्स, डाउट ऑन मी नहीं बोलना है। हिंदी में हम कहीं ना कहीं ये सेट कर लेते हैं माइंड में कि पर मतलब ऑन, में मतलब इन। ऐसा करने से हम बहुत बार कंफ्यूज्ड हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं करना है। डाउट के साथ जब ऑन आता ही नहीं है यहाँ पर इस तरह, हमें सिर्फ ऐसे ही बोलना है, how can you doubt me. Doubt is a transitive verb, it takes a direct object. How can you doubt me. आप इसे इसकी जगह और भी चीज़ें बोल सकते हैं। How can you be sceptical about me. How can you be sceptical about me. Sceptical होने का भी मतलब होता है किसी पर शक करना, स्केप्टिकल होना किसी को लेकर के। How can you suspect me. Suspect का भी आप यूज़ कर सकते हैं। How can you suspect me. How can you be sceptical about me. How can you doubt me. तो रियल लाइफ में जब आप किसी से बात कर रहे हैं, इनमें से कोई वर्ड जो भी चीज़ पहले आए उसको आप यूज़ कर लो। प्रैक्टिस करते वक्त, सीखते वक्त आपको सोचना चाहिए, सीखना चाहिए कि किस तरीके से मैं अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता हूँ अलग-अलग तरीके से। पर जब रियल लाइफ में जब आप बात कर रहे हैं तब मत ढूंढने लगना कि कौन सा अच्छा तरीका है, कौन सा और बेटर वर्ड है। जो माइंड में पहले आए वो पहले यूज़ करना है, अदरवाइज you will be stuck. सीखते वक्त, जैसे कि अभी आप सीख रहे हैं, यहाँ पर आप प्रैक्टिस करें अलग-अलग तरीके से बोलने की। बर्तनों को अच्छे से रगड़ो, English में कैसे कहेंगे? इसको कहेंगे scrub the pots properly. Scrub the pots properly. Pots को अच्छे से स्क्रब करो। Give the pots a good scrubbing. Give the pots a good scrubbing. तो इसको इस तरह भी आप कह सकते हैं, give the pots a good scrubbing. हर चीज़ को देख के नाक सिकोड़ना बंद करो। कोई कोई होता है ना कि उसको कोई चीज़ पसंद नहीं आती तो नाक सिकोड़ लेता है, मुंह बना लेता है अजीब सा कि हम्म, ये मुझे पसंद नहीं है। English में एक इडियम मैं आपको बताता हूँ, quit turning your nose up at everything. Turn your nose up, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को देखकर नाक सिकोड़ लेना। कहने का मतलब होता है मुंह बना लेना, ये दिखाने के लिए कि आपको वो चीज़ पसंद नहीं है। Quit turning your nose up at everything. He turned his nose up at my new phone. मेरा नया फ़ोन देख के उसने नाक सिकोड़ लिया, मतलब मेरा नया फ़ोन देख के उसने मुंह बना लिया, ये कैसा फ़ोन है, बकवास। He turned his nose up at my new phone. यहाँ के लोग अंधविश्वासी हैं। इसे आप English में कैसे कहेंगे? इसे English में कहेंगे people here are superstitious. People here are superstitious. People are very superstitious here. Superstitious इस वर्ड को हम यूज़ करते हैं उन लोगों के लिए जो अंधविश्वासी होते हैं, और अंधविश्वास को English में सुपरस्टिशन कहते हैं। अंधविश्वासी मत बनो, don't be superstitious. आप इतने अंधविश्वासी क्यों हैं? Why are you so superstitious? People here are superstitious. People believe in superstitions too much here. यहाँ के लोग सुपरस्टिशंस में कुछ ज़्यादा ही विश्वास करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा, मतलब दे आर सुपरस्टिशियस। सुपरस्टिशन का यूज़ करके हमने इसको सेंटेंस को बोल दिया। People believe in superstitions too much here. जब आप इस तरीके से बोल रहे होते हैं ना कि यहाँ के लोग ऐसे हैं, यहाँ के लोग ऐसे हैं, तब आप ऐसे भी कह सकते हैं the locals are highly superstitious. Locals का मतलब क्या होता है? यहाँ के आसपास के लोग, इधर उधर के आसपास के जो लोग हैं, the locals. The locals are highly, incredibly, extremely superstitious. तो हेयर बोलने की ज़रूरत नहीं क्योंकि लोकल्स का मतलब ये यहाँ के लोग, तो the locals, the locals are highly superstitious. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक करना, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। Thank you for doing so, thank you for subscribing to the channel. बात करते हैं अगले video lesson में। Till then take care and bye bye.